श्रिडी में साई बाबा का दर्शन करने के बाद साई हेरिटेज विलेज गुमने के लिए सबसे अच्छी जगा है साई बाबा जब श्रिडी में आये थे तब श्रिडी एक साधरन गाव हुआ करता था पूराने शृड़ी में साई बाबा की इस तरह से अपना जीवन वेतित करते थे बाईजामा की इस तरह से साई बाबा का ख्याल रखा करती थी और साती में यहाँ पर आप मैजिक शो और बहुत तरह की एडवेंचरेस एक्टिविटी भी कर सकते है तो चलिए चलते है साई बाबा की पूराने शृड़ी में यह वाला साई हेरिटेज ओल्ड विलेज शृड़ी साई बाबा मंदिर से 3.5 किलोमीटर के दूरी पर है साई हेरिटेज विलेज में पर परसन 150 रुपीज इंट्रिफीज लिया जाता है और साई बाबा की पूरानी शृड़ी में आते ही सबसे पहले आपको यह दुरुष्य दिखाई पड़ता है यहाँ पर यह बताया गया है कि मारसा पती जो कि शृड़ी के एक खंड़ोबा मंदिर के पूजा रही है और साई बाबा जब शृड़ी में पहली बार आये थे तब मारसा पती ने साई बाबा को आओ साई के के पुकारा था तब से सभी बक्तगन बाबा को साई बाबा के नाम से जानने लगे और आज भी शृड़ी के अंदर मारसा पती का खंड़ोबा मंदिर मोजूद है बिक्षू बिक्षा मांगते वे नजर आते हैं जिने मराठी बाशा में वासु देवजी कहा जाता है इस जगा पर गाउ के जीवन शेली का एक खुबसुरत सा दुरिश्य दिखाया गया है यहाँ से थोड़ा ऐसा आगे आते ही अपको पुराने शिर्डी की ये चावडी सभी गाउ के लोग बेट कर मीटिंग किया करते थे साई भबा मंदिर के पास में आज भी चावडी मोजूद है जहाँ पर साई भबा आकर रात को सोया करते थे आज भी भक्तगन यहाँ पर दर्शन करने के लिए आते हैं साई चावडी से थोड़ा सा आगे आते ही अपको बाइजा माई और साई भबा का ये अद्भुत रिश्य दिखाई पड़ता है साई भबा बाइजा भबा को बाइजा माई यानि की मा कहके पुकारते थे और साई भबा बाइजा भबा के घर पे हर रोज बिक्षा मांगने के लिए जाया करते थे बाइजा माई वही है जिन ये भाव महराज कुम्बार जी है जो कि साही बाबा के परम वक्त थे साही बाबा के साथ में हमेशा रहा करते थे और साही बाबा के पालकी के सामने जाड़ू पूछा लगाने का कारिय किया करते थे और साइब आबा जो भी अन्न ग्रहन किया करते थे उसमें से आदा भाव माराज को भी दिया करते थे साइब आबा समावधी को प्राप्थ होने के बाद 27 एपरिल 1938 को भाव माराज का भी देहान दो गया था पुराने शिर्डी का यह दुरुष साही बाबा की जो गुरुवार को पालकी निकलती है उसको यह दुरुष दर्शाता है सभी बक्तगन एक साथ आकर द्वार का माई से पालकी निकालकर बड़े धुमदाम से साही चावडी में पालकी को लेकर जाते है साही पालखी के सामने अपको यह दुरुषय नजर आता है जो कि खंडोबा मंदिर में होने वाले जागरन सोडा को दर्शाता है साही बाबा शिर्डी में 16 वर्ष की युवा आवस्ता में आये थे और मंदिर के पास बने निम के रिक्षे के निचे उन्होंने खुदाई करने को कहा था और खोदने के बाद चार जलते वे दिये वहाँ से प्राप्त हुए थे वो साही बाबा का गुरुस्ताने उसी दुरुषय को यहाँ पर दर्शाया गया है अबेया माचुके है पुराने श्रिडी के द्वार का माई में जो कोच इस थरा से दिखाई पड़ती थी द्वार का माई में सभी गाव की लोग एक साथ आया करते थे और साई बबा सभी गाव के लोगों के लिए अपने हातों से खाना बना कर अपने हातों से खाना परोसा करते थे आज भी मंदिर के पास में द्वार का माई है जहापर अखंड रूप में दूनी जलती रहती है और बाबा जिस चूले पर खाना पकाया करते थे वो चूला भी द्वार का माई के अंदर आज भी आपको दर्शन के लिए रखा गया है यह एक लोहार है साई बाबा दुनी के पास में जब बैटे थे तब गाव के एक लोहार के घर पे छोटा सा बच्चा गलती से आग के भटी में गिर गया था तब साई बाबा ने द्वार का माई में बैठे बैठे जलते हुए दुनी में अपना हाट डाला था और इस छोटे स को यहाँ पर दर्शाया गया है और साही बाबा गाओं में अवश्य होने पर गाओलों की चीकित सक और भी कई प्रकार की सेवा किया करते थे 15 अक्टमबर 1918 को विजया दश्मी का दिन था इसी दिन साही बाबा महासमादी को प्राप्त हुए थे समादी में जाने से ठीक पहले साही बाबा ने अपने परमभक्त लक्ष्मी बाई शिंदे को नोचंदी के सिक्के दक्षिना के रूप में दिये थे लक्ष्मी बाई शिंदे वही है जिनोंने 30 वर्षों तक साई बाबा की सेवा की थी आज भी श्रीडी में लक्ष्मी बाई शिंदे जी का घर मौजूद है साई बाबा की पुरानी श्रीडी गुमने के बाद जैसे आप बाहर आते हो बाहर के तरफ आपको ये वाला पार्क नजर आएगा यहाँ पर आप बहुत सारी गेमिंग एडवेंचरिस एक्टिविटी कर सकते हैं जिसमें से अभी हम टॉय ट्रेन राइड पर जाने वाले हैं और इस टॉय ट्रेन पर जाने के लिए पर परसन फोटी रुपिस अलग से डिकेट देना होता है टॉय ट्रेन वाली राइड करने के बाद आप रोपवे राइड कर सकते हैं इस राइड के लिए आपको अलग से फोटी रुपिस टिकेट लेना होता है इस वीडियो को यही पर एंड करते अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं आपको नेक्ट व्लोग में इस वीडियो करना मिलते हैं इस वीडियो करना मिलते हैं इस वीडियो करना